हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है Sol Solutions. मैं चंदन कुमार हाजिर हूं आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो Internation relations में नव यथार्थवाद को पढ़ रहे हैं, चाहे वो सोल के स्टूडेंट्स हो, NCWEB के स्टूडेंट्स हो, या फिर वे सभी स्टूडेंट्स दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हो, IGNOU के स्टूडेंट्स हो। आप अगर नव यथार्थवाद को पढ़ रहे हैं तो आज की नई वीडियो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नव यथार्थवाद Internation relations IR का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसको हम बिल्कुल डिटेल से समझेंगे और ये भी देखेंगे कि नव यथार्थवाद और यथार्थवाद में क्या अंतर है। कई बार आपने क्वेश्चन ये डायरेक्टली देखा होगा कि यथार्थवाद और नव यथार्थवाद के बीच क्या अंतर है। तो सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर आ चुका है नव यथार्थवाद आप सभी को कि भाई यथार्थवाद का नया रूप है, क्योंकि जिसके आगे नव लग जाए तो हम इसे नव यथार्थवाद कहते हैं। दूसरी बात हम देखेंगे, कोई भी चीज़ अगर नया होता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, एन ई डब्ल्यू, न्यू बोलते हैं। बट यहाँ पर एन ई ओ लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आप सभी को ध्यान रखना है कि ये एक टेंडेंसी है, ये एक परंपरा है कि जो रियलिज्म है, जैसे रियलिज्म के अंदर हम जब भी नव शब्द की बात करते हैं तो उसके अंदर हम डब्लू ना लिखकर एन ई डब्ल्यू है, नियो रियलिज्म हम इसको कहते हैं। इसके बाद में आप सभी को ये भी ध्यान रखना है कि जो नव यथार्थवाद है ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को समझने में एक महत्वपूर्ण आगम रहा है। इसके अलावा सबसे पहले आदर्शवाद, आदर्शवाद के बाद में आप सभी को पता है कि यथार्थवाद, यथार्थवाद के बाद में आप सभी को पता है नव यथार्थवाद, और नव यथार्थवाद जो है इससे ठीक पहले एक नव उदारवाद भी रहता है। तो ये अलग-अलग उपागम है जो अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को समझने में हमारी हेल्प करते हैं। आज हम नव यथार्थवाद के बारे में पढ़ेंगे। तो आपसे पेपर में क्वेश्चन में डायरेक्टली या तो नव यथार्थवाद पूछेगा, अगर पेपर में डायरेक्टली नव यथार्थवाद नहीं पूछता तो आपसे पेपर में क्या पूछेगा? अब आपके मन में डाउट आ सकता है कि भाई क्वेश्चन क्योंकि कई तरीके से पेपर में आते हैं, तो आपको याद रखना है अगर पेपर में आपसे नव यथार्थवाद ना लिख कर आए, आपसे बोल दे केनेथ वॉल्ट्ज के विचार बताइए या फिर केनेथ वॉल्ट्ज की जो थ्योरी है वो किस तरीके से हमें अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को समझने में हेल्प करती है, तो आप सभी को कंफ्यूज नहीं होना, आप समझ जाएंगे कि यहाँ पर आपसे नव यथार्थवाद ही पूछा जा रहा है। तो नव यथार्थवाद के जो प्रतिपादक हैं वो मेनली कौन माने जाते हैं, केनेथ वॉल्ट्ज भी माने जाते हैं। इन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम था a theory of international politics. इससे पहले आप सभी को पता है कि यथार्थवाद जो है, एक यथार्थवाद पे विचार हंस जे मार्गेनथाउ ने लिखी थी। तो उन्होंने अ थ्योरी ऑफ, अगर हम बात करें हंस जे मार्गेनथाउ के बारे में, तो उन्होंने पॉलिटिकल थ्योरी जो है वो बिल्कुल डिटेल से अपनी उस राजनीतिक सिद्धांत की जो उनकी book politic among the nation जो बुक थी उनकी, the politic.
The politics among the nation, among the nation. इस बुक के अंदर उन्होंने बेसिकली क्या एक्सप्लेन किया था, उन्होंने बिल्कुल अच्छे तरीके से उन्होंने यथार्थवाद को एक्सप्लेन किया। यथार्थवाद की बुक कौन सी है? पॉलिटिक्स अमंग द नेशन. अगर हम नव यथार्थवाद की बात करें तो वो क्या है? A theory of international politics. ये कब लिखी गई? तो 1979 में लिखी गई। और इसका प्रतिपादक कौन है? तो इसका प्रतिपादक केनेथ वॉल्स है। और इस बुक में हमें क्या बताया गया है? तो इस बुक के अंदर हमें नव यथार्थवाद के बारे में बताया गया है। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। लेकिन अगर हम बात करते हैं ओनली यथार्थवाद की, तो हंस जे मार्गेनथाउ और पॉलिटिक्स अमंग द नेशन, ये याद रखना है। इसके बाद में अमेरिकी राजनीतिक विज्ञान की परंपरा में लिखी गई ये पुस्तक जो है ई एच कॉर तथा हंस जे मार्गेनथाउ के परंपरावादी सिद्धांत को इन्होंने अपनी इस बुक के अंदर यथार्थवाद को काफ़ी कठोर, निष्पक्ष और उसकी कई कमियों को उजागर किया है। लेकिन यथार्थवाद को इन्होंने कुछ जो पहली कमियां थी, जैसे ई एच कॉर के जो विचार थे या फिर हंस जे मार्गेनथाउ के जो विचार थे, उनके विचारों में कुछ कमियां थी। उन कमियों को इन्होंने कठोर बताया है और उन्होंने उन कमियों को उजागर करते हुए उन कमियों को कैसे यथार्थवाद के सिद्धांत पर रहकर ही हम दूर कर सकते हैं, इसके बारे में बताया। इन्होंने यथार्थवाद की कमी तो बताई है, परंतु यथार्थवाद का बहिष्कार नहीं किया। इन्होंने कहा यथार्थवाद में कुछ कमी है, उस कमी को दूर कर दें तो हम यथार्थवाद को बेहतर बना सकते हैं। इसीलिए वो यथार्थवाद ना कहलाकर थोड़ा सा संशोधित नव यथार्थवाद कहलाएगा। ये आपको याद होना चाहिए। इसके बाद में परंपरावादी जो यथार्थवाद है वो रूप भेद के रूप में नव यथार्थवाद मानव प्रकृति की बजाय अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में। देखो हंस जे मार्गेनथाउ, अगर आपने उसके विचार नहीं पढ़े तो भी हम यहाँ पर बताएंगे। हंस जे मार्गेनथाउ ने जब परंपरावादी यथार्थवाद को एक्सप्लेन किया है तो उसके अंदर इन्होंने बताया कि मानव का जो स्वभाव है वो बिल्कुल दोषपूर्ण है, परंतु नव यथार्थवादी जो हैंगे इन्होंने कहा है कि मानव प्रकृति नहीं बल्कि दोषपूर्ण जो होती है वो अंतर्राष्ट्रीय क्या होती है, व्यवस्था होती है, इंटरनेशनल सिस्टम होता है। और इंटरनेशनल सिस्टम जो है इसकी वजह से, अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों की वजह से ही ऐसी सिचुएशन बनती है कि कई बार युद्ध होता है, कई बार आपस में सहयोग होता है, कई बार एक दूसरे से हम परस्पर दूरी बन जाती है। तो ये अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों के कारण ही होता है। तो नव यथार्थवाद में भी राज्य ही अध्ययन का मूल केंद्र है, जैसा कि यथार्थवाद में भी था और नव यथार्थवाद में भी है। परंतु राज्य के साथ साथ विश्लेषण के स्तर यानी लेवल ऑफ एनालिसिस तथा संरचना अभिकरण की चर्चा स्ट्रक्चर ऑफ एजेंसी डिबेट्स के जरिए राज्य को, यानी राज्य जो है वो सबसे सुप्रीम है, ये तो है, लेकिन राज्य को अंतर्राष्ट्रीय प्रवृत्ति के अकॉर्डिंग काम करना चाहिए, ये इन्होंने नव यथार्थवाद में बताया। क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय जो प्रवृत्ति है वो समय के अनुसार, समय की व्यवस्था के अनुसार बदलती रहती है।
और शक्ति के जितने भी साधन हैं, शक्ति के जितने भी रूप हैं, वो सारे के सारे किसके अंडर में काम करती है? इन्हीं के अंडर में काम करती है। अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था की बात करें तो राज्य के नीचे आम जनता है। देखो सबसे ऊपर कौन है? अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था। अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था, इसके बाद नीचे कौन है? राज्य है। और राज्य के नीचे कौन है? आम जनता। तो आम जनता एक समाज के अंदर लॉफुल रूप से कब रह पाती है, समाज में कानून कब होता है? जब वो राज्य के नियमों का पालन करती है, राज्य के बताए हुए ऑर्डर को। और राज्य एक संतुलित रूप से काम कब करता है? जब वो अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था जैसी भी हो उसका सही ढंग से पालन करता है। यहाँ पर ध्यान रखना है आपको, नव यथार्थवाद के कई चिंतक हैं, यानी कई और समर्थक भी हैं आप कह सकते हो, जिसमें रॉबर्ट जर्विस है, केनेथ वॉल्ट्स है, स्टीफन वेल्ड्स है, जॉर मिशमर है और रॉबर्ट गिलपिन है। ये कुछ विद्वान रहे हैं। ये हल्का सा एक इंट्रोडक्शन रहा। अब हम इसके बारे में बिल्कुल अच्छे तरीके से चार अंतरों को समझेंगे। सबसे पहली बात तो दोनों ने अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में, दोनों ने क्या किया, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में आप सभी को याद रखना है कि दोनों ने अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में राज्य को महत्वपूर्ण केंद्र माना है। पहले बात तो हम इसके अंदर कुछ इसकी जो समानता है वो भी बात करेंगे और जो इसकी आलोचना है हम उसकी भी बात करेंगे। तो समानता में क्या है कि दोनों ने, यथार्थवाद ने और नव यथार्थवाद ने, दोनों ही, दोनों ने राज्य को ही एक एक केंद्रित विषय माना है। ये पहली बात ध्यान रखना है। लेकिन राज्य के ऊपर जो है एक अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था होती है, ये किसने, नव यथार्थवाद ने माना है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा जो दोनों मानवीय प्रकृति के विशिष्ट पक्षों पर आधारित है, यानी यथार्थवाद तो डायरेक्टली कहता है कि मानव का स्वभाव बिल्कुल दोषपूर्ण है और मानव के इस दोषपूर्ण स्वभाव के कारण ही, इस मानव के दोषपूर्ण स्वभाव के कारण ही हम देखते हैं, मानव के इस दोषपूर्ण स्वभाव के कारण ही हम यहाँ पर ये चीज़ देखते हैं कि मनुष्य जो है उसके बीच में क्या होता है, युद्ध जैसी परिस्थिति, देशों के बीच में युद्ध जैसी परिस्थिति बनी रहती है। देश अपने आप को सर्व, सर्वोच्च शक्तिशाली बनाना चाहते हैं, इसीलिए, इसीलिए सर्वशक्तिशाली बनाना चाहते हैं, इसीलिए वो कभी भी किसी से पीछे नहीं रहना चाहते। यहाँ पर यथार्थवाद के लिए एक व्यक्ति को आक्रामक प्रवृत्ति का दिखाया गया, एग्रेसिव दिखाया गया है, जबकि नवयथार्थवाद कहते हैं कि भाई नव यथार्थवाद कहते हैं, नव यथार्थवाद के लिए डर की भावना, यानी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कैसी परिस्थिति है ये मनुष्य के लिए ज़रूरी है, वो डर को भी मानते हैं। इसके अलावा दोनों के दोनों मानते हैं, देखो कुछ कॉमन टी बात हम बात कर रहे हैं कि दोनों में क्या कॉमन है और उसके बाद में फिर हम डिफरेंस भी बात करेंगे कि दोनों राज्य, दोनों क्या करते हैं, राज्यों को अपने उद्देश्य प्राप्ति के लिए सैनिक शक्ति का प्रयोग अथवा डराने पर निर्भर करते हैं। यानी दोनों कहते हैं कि हर एक देश को अपनी मिलिट्री को ज़्यादा से ज़्यादा इनोग्रेट करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा देना चाहिए।
दोनों सैनिक क्षमता या शक्ति संतुलन में विश्वास करते हैं और राज्य के व्यवहार पर अन्य अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव पर गौण मानते हैं। यानी अगर बात आपके राष्ट्र की सुरक्षा की हो तो ऐसे समय में आपको अंतर्राष्ट्रीय प्रवृत्ति की या अंतर्राष्ट्रीय स्थिति की बिल्कुल भी परवाह नहीं करना चाहिए। अगर एक एग्जाम्पल दूँ, रूस है और यूक्रेन है, इन दोनों के बीच में वॉर चल रहा है, लेकिन रूस के लिए वॉर करना इंपॉर्टेंट क्यों हो गया इस जगह पर? क्योंकि नाटो की सेना उसके द्वार पर आकर खड़ी होगी। अगर वो नाटो उसके द्वार पे आकर खड़ी हो जाएगी तो नाटो कभी भी उस पर हमला कर सकते हैं। इसीलिए यूक्रेन जो है वो नाटो में शामिल ना हो, इसीलिए जो है रशिया उस पर क्या कर रहा है, अटैक कर रहा है। ये आप सभी को याद रखना है। इसके बाद में यथार्थवाद और नवयथार्थवाद के बीच में क्या अंतर है? तो यथार्थवाद की बात करें, यथार्थवाद शक्ति का उन्मुख सामरिक नीति में विश्वास रखते हैं। यथार्थवाद क्या कहते हैं? शक्ति संतुलन को बढ़ाओ, ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाओ, और शक्ति संरचना को अपनी इच्छा का उद्देश्य मानते हैं। यानी शक्ति जो है, अपनी पावर को आप संचय कर रहे हो, अपनी पावर को इकट्ठा कर रहे हो, ये आपका एकमात्र उद्देश्य है। क्योंकि जितना ज़्यादा अधिक पावरफुल रहोगे, दुनिया के ज़्यादातर देश आपसे उतना डरेंगे, आपसे उतने अच्छे संबंध बना के रखेंगे, आप पे कभी हावी नहीं होंगे। वहीं नव नव यथार्थवाद बोलते हैं कि सुरक्षा तो बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एक देश के लिए इंपॉर्टेंट है, सुरक्षा से कोई भी देश समझौता नहीं करेगा, लेकिन सुरक्षा के लिए जैसे जैसे फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं सोवियत संघ की, तो सोवियत संघ ने एक टाइम पे इतने ज़्यादा हथियार बनाए सुरक्षा के लिए कि एक टाइम पे उसके देश का ही डिक्लाइन हो गया। तो ये भी ज़रूरी नहीं है कि आप केवल हथियारों को ही अपनी एक आवश्यकता बना लें और उसी पे ही सबसे ज़्यादा फोकस करें। तो आपको ये याद रखना है। इसके बाद में राज्य का एक उद्देश्य ये भी बताया गया है कि यथार्थवाद सैनिक सुरक्षा को राज्य का प्राथमिक जिम्मेदारी मानते हैं, परंतु ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। राज्य की सुरक्षा सैनिक पर निर्भर करती है, परंतु अगर हम केवल सैनिक आक्रमण को खतरा माने तो आज के ज़माने में बहुत बुरा होगा ये। केवल सैनिकों के रूप से हम अपने देश को सुरक्षित नहीं करेंगे। जैसे आज के समय में हम सबने कोविड को देखा है, तो केवल आपके आपके देश में केवल सैनिक बाहरी आक्रमण से आपके में सुरक्षा है, आपके देशों में हेल्थ से भी इशू है, आपके देशों में साइबर अटैक्स हो सकते हैं। तो हमें सुरक्षा जो है केवल सैनिक को ही इनोग्रेट करने से, सैनिकों को ही बढ़ावा देने से या सैनिक पावर ही ज़्यादातर अगर हम हासिल कर लें तो इसका मतलब ये नहीं होता कि हम सुरक्षित हैं। केवल केवल इस वजह से हम सुरक्षित बिल्कुल भी नहीं है। अगर हम अपने आप को सुरक्षित बनाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, सैनिक के साथ साथ हमें और भी सुरक्षाओं के प्रबंध करने होंगे। जैसा कि मैंने बताया, हमें अपनी अर्थव्यवस्था पे ध्यान देना होगा, हमें अपने देश के स्वास्थ्य पर ध्यान देना होगा, ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। इसके अलावा यथार्थवाद कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर जो है वो क्या है, अराजकपूर्ण है। राज्य के ऊपर आक्रमण की संभावना केवल पॉसिबिलिटी से प्रेरित होती है।
जैसे रियलिटी में दो देश हैं, उनके बीच में क्या होता है कि संघर्ष कब बढ़ता है? जब दोनों देश एक दूसरे के दुश्मन हो। अगर दोनों एक दूसरे के सहयोगी होंगे तो उनके बीच में संघर्ष नहीं होगा। जब दोनों एक दूसरे के विरोधी होते हैं तो इसको लगता है कि वो मुझसे ताकतवर ना बन जाए, इसलिए मैं हथियारों की ओर करता हूँ। इसको लगता है वो मुझसे ताकतवर ना बन जाए, इसीलिए हथियारों की ओर करता हूँ। और ऐसे करते करते दोनों की रिलेशन जो है एक समय पर बहुत ज़्यादा खराब हो जाते हैं। और इस वजह से इन संभावनाओं के कारण ही हम देखते हैं कि उनके द्वारा आक्रमण की स्थिति बनती है और राज्य की जो गतिविधियों में आकर, राज्य की गतिविधियों में आकर हम देखते हैं यहाँ पर स्थिति काफ़ी ज़्यादा खराब हो जाती है। ये आप सभी को याद रखना है। तो ये कुछ तीन आप लोगों के लिए मेजर डिफरेंस थे जो मैंने आप लोगों को बताए थे। बाकी आप लोगों के लिए और भी वीडियोस आएगी, आप मुझसे कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी। बाकी अगर आप लोग इस वीडियो के PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और बाकी ये वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। बाकी मिलते हैं आप सभी से अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।